नमस्कार, मैं पंकज कुमार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल गजब इंडिया, जहां पर मैं भारत और दुनिया के उन ताजा तरीन मुद्दों पर बात करता हूं जो आपके लिए अहम है। आज बात अविश्वास प्रस्ताव की। सबसे पहले आप ये जानिए कि आखिर मैं इसकी बात क्यों कर रहा हूं। दरअसल पिछले चार साल से देश में मोदी सरकार है और ये पहली बार हुआ है कि मोदी सरकार में विपक्ष ने सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया है। सुमित्रा महाजन जो लोकसभा की स्पीकर हैं, उन्होंने इस अविश्वास प्रस्ताव को मंजूर कर लिया है और उस पर अब वोटिंग होगी अगले कुछ दिनों में। लेकिन अब आप जानिए कि आखिर अविश्वास प्रस्ताव होता क्या है। वैसे दो चीजें होती हैं, एक होता है अविश्वास प्रस्ताव और दूसरा होता है विश्वास प्रस्ताव। अविश्वास प्रस्ताव के बारे में हम पहले बात करते हैं। दरअसल अविश्वास प्रस्ताव राज्य और केंद्र दो सरकारें होती हैं और दोनों जगह जो एक जगह संसद होती है और एक जगह जो विधायिका होती है, तो उसके निचले सदन में लाया जाता है। जैसे अगर संसद है, भारतीय संसद है, तो उसके उसका जो निचला सदन है लोकसभा है, वहां पे लाया जाता है। और राज्यों में ये जो है विधानसभा में लाया जाता है, विधान परिषद में नहीं लाया जाता है। आप ये याद रखिएगा, अगर किसी राज्य सरकार में अगर कोई विपक्षी पार्टी अविश्वास प्रस्ताव ला रही है या अगर कोई पार्टी जो है केंद्र सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लेकर आ रही है, तो दोनों जो सदन हैं, जो केंद्र में और राज्य में, उनके निचले सदन में लाया जाता है। इधर लोकसभा है, उधर विधानसभा है। अब बात करते हैं कि आखिर अविश्वास प्रस्ताव है क्या। अविश्वास प्रस्ताव विपक्ष लेकर आता है सरकार के खिलाफ, जिस पर वोटिंग होती है। अगर उस वोटिंग में मौजूदा जो सदन में सदस्य हैं उसके अगर बहुमत में, जो सदन में जो सदस्य मौजूद हैं, अगर बहुमत में लोग अगर उस अविश्वास प्रस्ताव के समर्थन में अगर वोट कर देते हैं तो सरकार गिर जाती है, और अगर उसके खिलाफ वोट करते हैं तो सरकार बच जाती है। ऐसे ही अविश्वास प्रस्ताव के उलट एक और चीज होती है जिसको विश्वास प्रस्ताव कहते हैं। विश्वास प्रस्ताव जो वर्तमान सरकार होती है वो लेकर आती है। ऐसा राज्यों में और केंद्र में दोनों में हो सकता है। अगर सरकार को लगता है, अगर विपक्ष के लोग खासतौर से मांग कर रहे हैं कि नहीं आपके पास बहुमत नहीं है और लोग आशंका जता रहे हैं, तो केंद्र में राष्ट्रपति और राज्य में राज्यपाल के सामने ये साबित करने के लिए कि मेरे पास समर्थन है और मेरी सरकार ठीक से चलनी चाहिए और हम बहुमत में हैं, ये साबित करने के लिए केंद्र में राष्ट्रपति और राज्य में राज्यपाल के सामने ये साबित करने के लिए कि हमारे पास बहुमत है और हमारी सरकार सही चल रही है, सही से चलनी चाहिए, इसके लिए खुद सरकारें विश्वास प्रस्ताव लाती हैं जिस पर वोटिंग होती है, और अगर उसके समर्थन में लोग वोट करते हैं तो सरकार बनी रहती है, अगर लोग उसके खिलाफ वोट करते हैं सदन में मौजूद सदस्य, तो सरकार गिर जाती है। बहुमत से फैसला होता है, सदन में जितने भी सांसद या विधायक मौजूद होते हैं उनमें जो बहुमत होता है उससे फैसला किया जाता है। अब आइए बात करते हैं कि आखिर अविश्वास प्रस्ताव जब आता है तो इसकी प्रक्रिया क्या है, न्यूनतम अर्हताएं क्या है।
अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए जो सबसे पहली अर्हता है वो ये है कि विपक्ष जब भी अविश्वास प्रस्ताव लाए तो कम से कम 50 सांसदों का उसको समर्थन होना चाहिए, 50 सदस्यों का समर्थन होना चाहिए। और जब जो स्पीकर है अगर जब उसको मंजूर कर लेता है उस अविश्वास प्रस्ताव को तो उस पर 10 दिन के अंदर वोटिंग होनी चाहिए। तो ये प्रक्रिया है। और इसके अलावा जो सरकारें हैं उस पर व्हिप जारी करती हैं अपने जो सदस्य हैं उसके जो समर्थन में जो घटक दल हैं या जो पार्टी के लोग हैं उनके लिए। और अब बात करते हैं कि आखिर भारत में सबसे पहले पहली बार अविश्वास प्रस्ताव कब लाया गया था। दरअसल जो भारतीय इतिहास है स्वतंत्रता के बाद का, उसमें जो पहली बार अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था वो केंद्र में जब जवाहरलाल नेहरू थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू की सरकार थी, तब साल उन्नीस में लाया गया था। जेपी कृपलानी ने लाया था उस अविश्वास प्रस्ताव को। और उस समय जो है उस अविश्वास प्रस्ताव के समर्थन में बासठ वोट पड़े थे और उसके विरोध में तीन सौ सैंतालीस वोट पड़े थे, यानी कि वहां पे नेहरू की जीत हो गई थी और सरकार बरकरार रही थी। इसके अलावा अब तक जो है सबसे ज्यादा बार इंदिरा गांधी के समय में अविश्वास प्रस्ताव आए हैं, पंद्रह बार, याद रखिएगा पंद्रह बार इंदिरा गांधी के सरकार में जो है उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव आए। इसके अलावा लाल बहादुर शास्त्री, जिनकी हम बहुत तारीफ करते हैं, हम सब तारीफ करते हैं, उनको भी विरोध का सामना करना पड़ा था। और लाल बहादुर शास्त्री और नरसिंह राव को तीन तीन बार अविश्वास प्रस्ताव का सामना करना पड़ा था। इसके अलावा जो नरेंद्र मोदी की वर्तमान सरकार है, इसमें चार साल में पहली बार ऐसा हुआ है कि अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है। और इसके अलावा एक और खास बात यह है कि उन्नीस सौ अठहत्तर में जब मोरारजी देसाई की सरकार थी तब अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था और वो पहली सरकार थी जब अविश्वास प्रस्ताव की वजह से सरकार गिर गई थी। और इसके अलावा उन्नीस सौ तिरानवे में भी अविश्वास प्रस्ताव से नरसिंह राव की सरकार को गिरने का खतरा था, जो नरसिंह राव की सरकार थी साल उन्नीस सौ तिरानवे में, लेकिन तब बहुत कम वोटों के अंदर से वो जीत गए थे और उनकी सरकार बच गई थी। इसके अलावा अगर एक और मैं आपसे खास बात करूं तो कई बार ऐसा हुआ है कि विश्वास प्रस्ताव सरकारों ने लाया है और उसमें हुई वोटिंग के चलते उनकी सरकार गिर गई है। इसका जो सबसे बड़ा उदाहरण है वो अटल बिहारी वाजपेयी का है। अटल बिहारी वाजपेयी दो बार सदन में विश्वास मत हासिल करने की कोशिश की उन्होंने और दोनों बार उनको हार का सामना करना पड़ा। साल उन्नीस सौ छियानवे में उन्होंने जो है वोटिंग से पहले इस्तीफा दे दिया था, अविश्वास विश्वास प्रस्ताव सरकार ने लाया था और वोटिंग जब होनी थी उसके पहले उन्होंने इस्तीफा दे दिया। इसके अलावा उन्नीस सौ अंठानवे में वो जो विश्वास प्रस्ताव था उसमें एक वोट से हार गए और उनकी सरकार गिर गई थी। और इसके अलावा नब्बे के दशक में जो है वाजपेयी के अलावा वीपी सिंह, एच डी देवगौड़ा, आई के गुजराल की सरकारें भी विश्वास प्रस्ताव हार चुकी हैं। तो ये पूरी जानकारी थी विश्वास प्रस्ताव और अविश्वास प्रस्ताव पर। आप कंफ्यूज मत होइएगा, मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूं कि अविश्वास प्रस्ताव विपक्ष लेकर आता है, विश्वास प्रस्ताव सरकारें लेकर आती हैं।
लोकसभा की जो स्पीकर हैं वो जब इसको मंजूर कर लेते हैं तो 10 दिनों के अंदर उस पर वोटिंग होती है। अगर जो सदन में जो लोग मौजूद होते हैं, जो संसद सांसद मौजूद होते हैं, उसके बहुमत के लोग अगर जिधर वोट करते हैं वो फैसला मान्य होता है। और तो ये पूरी जानकारी थी। आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। कुछ और अगर आप जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं वीडियो बनाऊंगा और उसे आप देख पाएंगे। ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल गजब इंडिया को सब्सक्राइब ज़रूर करिए।